जे श्री राम, कैसे हैं आप सब? I'm sure आप सब डेफिनेटली बहुत अच्छे होगे तो जैसे कि आपको पता है कि मेरे पस बहुत सारे प्लांस है और मैं उनको ग्रो करते हूँ नॉर्मल ग्रो बैग्स में जैसे कि प्लास्टिक की पॉलिथिन्स में या आशिरवाद आटे के या आटे के किसी भी पैकिंग में जो प्लास्टिक बैग्स आते हैं या फिर चावल या धान की कट्टों में तो या बोरी में आप इसको इसली ग्रो कर सकते हो किसी भी प्लांट को प्रोवाइडेड उसका ड्रेमेज होल हो और प्रोवाइडेड उसका स्वाइल मिक्स अच्छा बना हो और उसे हावा, पानी और धूप ये तीनों मिलते रहें तो आपका पौधा कभी ने मरेगा ऐसे मैं ग्रो करते हूँ अपने प्लांट को तो मैं आपको यही एक सीक्रेट टिप दे सकते हूँ कि गार्डनिंग की कोई टिप नहीं है गार्डनिंग चलती है सिर्फ प्यार विश्वास से धूप हवा पानी से अगर मिट्टी धूप हवा पानी मिलती रहेगी और थोड़ा सा स्ने मिलता रहे वापाद हो मैं तो पौधे आपके कभी यह मरेंगे, ग्यारेंटी है यह मेरी तो हो गई आज की सीक्रिट टिप आज का अग्यान समात अब मैं क्या कर रहे हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ यह जो गार्डनिंग चैनल है इसमें मैं ज़्यादा टिप्स नहीं देती यह मेरे एक्सपीरियंस हैं जो हमें आपके साथ डे टो डे लाइफ में शेयर करती हूँ जो आज तक मैंने गार्डनिंग सीखी है अपनी मदर से वो लेगसी में आगे बढ़ा रही हूँ और मुझे यह लगता है कि जो भी मैं कर रही हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूँ जिससे कि आप भी मेरे साथ मेरे को देख देख के आप भी करो गार्डनिंग और आप टाइम क्यों वेस्ट करो मेरे को देखो जैसे मैं कर रही हूँ वैसे आप भी करो और फिर साथ ही हम एक्सपीरियंस करेंगे अपने प्रोज और कॉंस कि अगर हमने यह कैप सिकम ग्रो करी है तो वह हुई या नहीं हुई राइट तो मैं ऐसा कुछ निया कि मैं ग्रोगर कर आपको दिखा रही हूं कि हां जी मैंने ग्रोगर ली नहीं मैं आपको एक एक प्रॉसेस एक एक क्योंकि मैं कोई प्रोफेशनल हो नहीं मैंने बॉटनी की पढ़ाई नहीं करी है तो मैं यह नहीं कह सकती जो मैं कर रही हूं 100% ठीक है लेकिन जो मैं कर रही हूं वो ठीक है या नहीं है वो हम देखेंगे ना साथ में एंजॉय करेंगे ना वो हम साथ में जीएंगे ना व कि हम सब को gardening जरूर करनी चाहिए चाहिए हमारी बैंकनी छोटी हो या बड़ी जैसे कि अभी आपने देखा कि मैं कनेर का पॉधा लेकर आई हो इसको मैं report कर रहे हूं और यह मैंने बहुत इसको मुझे निकाल लिया गंबले में से तो यह जो स्किल है इस पर मुझे ना खुट पे इतना प्राउड होता है कि यह मैं कर लेती हूं बहुत अच्छे से और बहुत सारे लोग ना इसको बहुत exaggerate करते हैं कि वही हमने report कर रहे हैं अरे reporting में क्या दिक्कत है कुछ भी तो नहीं अगर आपका already soil mix अच्छा हो आपका प्लांट है आपका प्लांट हेल्दी है और आप अगर transfer करना चाहते हो छोटे से बड़े में तो इसमें है क्या problem कितना simple है जैसे कि अभी मेरा कनेर का प् इसमें कनेर के पते अपने अब इतने कड़क इतने हाड इतने क्रिस्पी हो गए थे कि सूख रहते हैं तो मुझे लगा कि हो सकता है इसमें पानी प्रॉपर रूट्स में ना जा रहा हूं तो यह सोचके ना मेरा दिल बड़े दिनों से विचलित था बड़ा बेच एन था म जो पुरानी सूखी डंडियां उनको मैं तोड रही हूं जहां डंडी हो नहीं अधिक हरी है ..वहां से व्ह था हरी है और एक ताजी हो सकती है ्र जहां वह क्रिस्प और हारण्वश्य है कि कुछ यह चान नहीं है पानी नहीं है उसमें फ्लूएड नहीं है वह सूख चु मिक्स्चर है और इसमें मैंने थोड़ी सी ना हल्दी डाल के रखी हुई है जिससे की कीड़े वगरा ना लगें आप चाहे तो हल्दी और दालचीनी भी डाल सकते हो मैं most of the time हल्दी डालचीनी डाल के रखती हूँ अपने स्वाइल मिक्स में तो इसको मैं अब अच्छे से पीछे मैंने नीचे मैंने मिटी रखी उपर से मैंने पौधा रख दिया और फिर से मैंने मिटी रखती तो इस मिटी में फटलाइजर बगरा सब आड़ेड है जैसे मै मैंने इसको पूरा रेडी कर लिया है अपने कनेर के पौधे को आप देख सकते हो और मेरी पूरी कोशिश है कि अब इसकी जड़ों में अगर पानी जाएगा तो यह सुखेगा नहीं पहले यह हो रहा था कि छोता प्लांटर की वज़ा से और आप देख रहो ना कि मिटी के प्लांटर होने जाही है जिससे की रूट्स को काफी अच्छे से जगा मिले और पानी पूरा जाए पौधों में तो पानी ना जाने के वज़ा से मेरा पौधा सूख रहा था जो मुझे लगता है तो मैंने इसको बड़े प्लांटर में डाल दिया है और आप देख सकते है रिजल्स के आपको इच्छे लगेंगे यह देखिए कितने सारे पौधेल में फूल आए में हैं आपको एक्स्पेरिमेंट सुक्सेस्फुल रहा से विए नेक्स वीडियो विद अनादर अप्डेट टेक केर बबाई